Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फाइव का lecture number two, antianginal drugs, है ना। एंजाइना क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, है ना, सारी बातें हम लोग डिटेल में कहां कर चुके हैं अपने फार्माकोथेरेपेटिक वाले चैप्टर में। और मैं पहले ही बोल चुका हूं, इससे जब पहला लेक्चर लिया था मैंने, ये जो चैप्टर है अपना कार्डियोवास्कुलर वाला, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले एक बारी आप फार्माकोथेरेप्यूटिक्स का चैप्टर नंबर टू ए पक्का पक्का पढ़ ले, ठीक है ना। क्यों पढ़ ले पता ही है, उसके अंदर पूरी डिटेलिंग दे रखी है, पूरा डिटेल में हमने वहां बातें कर रखी है, जिससे कि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। यहां हमको केवल पांच छह चीजों पर फोकस करना है। पहला definition, तो आओ देखते हैं anti anginal drugs क्या होती हैं। Anti anginal drugs are the those that prevent, रोकती हैं, अबॉर्ट, खत्म कर देना, टर्मिनेट का मतलब भी खत्म कर देना होता है, खत्म कर देती है attack of angina pectoris. Angina कह लो, एंजाइना पेक्टोरिस कह लो, है ना, जो अपना हार्ट में पेन होता है जब ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं पहुंच पाती है हार्ट की मसल्स के पास, तो जब पेन स्टार्ट होता है, ठीक है ना, उसके लिए हम लोग यहाँ पे इसको इस्तेमाल करते हैं इन दवाओं को, anti anginal. It is a pain. Angina क्या है? एक पेन है, एक दर्द है, दिल का दर्द, ठीक है, ये वाला दर्द नहीं है, ठीक है, ये दिल का दर्द है <laughs> जब ऑक्सीजन की कमी होती है, ठीक है, ऑक्सीजन की कमी वाला दर्द है ये, दूसरा दर्द मत समझ लेना, ठीक। It is a pain syndrome, ठीक है, due to induction of an adverse oxygen supply. Oxygen की सप्लाई एडवर्स हो जाती है, खराब हो जाती है, या ऑक्सीजन की डिमांड गड़बड़ा जाती है, यानी कि ऑक्सीजन डिमांड तो बहुत ज्यादा चाहिए होती होगी और कम पहुंचती है। In a portion of the myocardium. Myocardium मतलब मायो मतलब हार्ट की मसल्स, मायो मतलब मसल्स और कार्डियम मतलब हार्ट की मसल्स। मेटाबोलाइट्स that accumulate, अब जब ऑक्सीजन की सप्लाई कम होगी और उसके बाद जो मेटाबोलाइट्स वहां पे जो केमिकल्स इकट्ठे होते हैं due to myocardial ischaemia, ischaemia क्या हो जाता है? ऑक्सीजन की कमी की वजह से एलिसिट the pen. अब वो वहां पर जो ऑक्सीजन की कमी की वजह से केमिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं, उसकी वजह से क्या होता है? दर्द होता है, है ना। कहीं ना कहीं जैसे हम लोग पढ़ चुके हैं, जब हम लोग बहुत तेज भागते हैं, ऑक्सीजन की कमी होती है तो हमारे मसल्स में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से दर्द होता है। तो उसी तरह जब वहां पे ऑक्सीजन की कमी होती है तो कुछ अलग टाइप के केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं जिसकी वजह से पेन होता है, ठीक है। अब classification, यहां पे सिर्फ और सिर्फ तुम लोगों का रोल है, ठीक है। नाइट्रेट्स, बीटा ब्लॉकर्स, अब बीटा ब्लॉकर्स मत पूछना क्या होते हैं, calcium channel blockers, potassium channel opener, potassium channel, calcium channel, ये सब पाए जाते हैं सेल मेम्ब्रेन पे। अदर anti anginal drugs, ठीक है। और हमेशा बताता हूं मैं, एक दो तीन चार, इनके दो दो नाम याद कर लोगे। और एंजाइना वाले केस में अगर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में अगर ये टॉपिक है, वहां पे कोई ड्रग्स दे रखे हैं तो उनके पक्के से याद करना है, ठीक है। जैसे कि इसमें अपना ग्लिसरील ट्राइनाइट्रेट तो काफी फेमस है, इमरजेंसी में दिया ही जाता है ये, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग यहां पर आ जाएं ठीक है। देन प्रोप्रानोलोल बड़ा कॉमन चलता है अपना, एटिनोलॉल भी चलता है, वीरापामिल भी काफी कॉमन है, एम्लोडिपिन काफी कॉमन ड्रग्स है, है ना। जिस किसी के घर में अगर कोई हार्ट पेशेंट है, दादा दादी है ना, जिनके पापा मम्मी, तो देखोगे तो उनमें ये ड्रग्स तुम्हें एटिनोलॉल, एम्लोडिपिन मिल जाएगा, ठीक है। देन निकोर्डिल, ठीक है, और यहाँ पर एक ही है तो इसको तो याद करना ही करना है। और ये अदर में आता है, यहाँ पे कोई भी जो आराम से याद हो जाए ड्रग उसको तुम लोग याद कर सकते हो। pharmacological action ऑब्वियसली बात है, पेन को कम करना है, उसके अलावा और क्या क्या करेंगे ये आओ देख लें जरा। Heart and peripheral blood flow, nitrates have no direct stimulant और depressant action on the heart, they dilate cutaneous vessel. तो सीधा याद रख, रख सकते हो, डायलेट कर देते हैं। डायलेट करने की वजह से क्या ब्लड की सप्लाई थोड़ी सी आराम से हो जाती है। डायरेक्ट तो इनका कोई इफेक्ट नहीं है हार्ट के ऊपर, ना ये डिप्रेस करती हैं हार्ट को, ना बढ़ाती हैं, केवल क्या करती हैं, डायलेट करती हैं, ठीक है। अच्छा, ये यहां पर ये इसके आगे लाइन यहीं से चलेगी। They dilate the cutaneous vessels. Cutaneous क्या होती है, एक क्यूटेनियस सबक्यूटेनियस है ना, जो हमारी स्किन की रहती है, specially over face and neck, जो हमारे फेस और नेक की जो क्यूटेनियस वेसल्स होती है उनको डायलेट कर देती हैं। And meningeal vessels causing headache, जिसकी वजह से क्या होता है, सर में दर्द होता है। Nitrates tend to decongest lungs by shifting blood to systemic circulation. Lungs को क्या करते हैं, डीकंजेस्ट, डीकंजेस्ट कर देंगी, जिसकी वजह कैसे जो ब्लड की सप्लाई है वो सिस्टेमिक सर्कुलेशन की तरफ शिफ्ट करवा देती है। यानी कि सिंपल सिंपल क्या याद रख सकते हो, डीकंजेस्ट लंग्स, लंग्स को डीकंजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में कंजेशन के बारे में पढ़ चुके हैं हम लोग। तो ये सारे टर्म्स हैं बेटा, कंजेशन, डीकंजेशन, ये कहीं ना कहीं हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, जैसे कि फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में पढ़ लिया है। तो अब इन टर्म्स को अगर बार बार रिपीट करेंगे तो लेक्चर फिर से वापस से बहुत ज्यादा लंबे हो जाएंगे। तो उम्मीद कर रहा हूं जैसे मैंने कह दिया है, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स वाले कार्डियोवास्कुलर वाले सिस्टम को अच्छे से पढ़ लें तो वो पूरी डिटेलिंग समझ में आ जाएगी। फिर यहाँ पे हमें खटाखट खटाखट केवल अपने मेन वर्ड्स को याद रखना और खेल खत्म। अदर स्मूथ मसल के ऊपर क्या असर पड़ता है, bronchi, biliary tract and oesophagus are mildly relaxed, ठीक है, इनके ऊपर बहुत ही हल्का रिलैक्स पड़ता है, मतलब हल्के से रिलैक्स हो जाते हैं ये। Effect on intestine, ureter, uterus is variable and insignificant, ठीक है, इनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं है तो याद नहीं करेंगे। ब्रोंकाई, बिलियरी ट्रैक्ट जो अपना बिलियरी होते हैं, ठीक है, एंड इसोफिगस, इसोफिगस जो होता है उसको क्या करते हैं, हल्का सा रिलैक्स कर देते हैं ये। Calcium channel blocker, coronary artery dilation, ये क्या करेंगे, कोरोनरी आर्टरी को डायलेट कर देते हैं। अच्छा, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर का जो यहां लिखा है वो वहां पे भी लिख सकते हैं, या उस वाले पॉइंट को यहां लिख सकते हैं, ठीक है, दोनों सेम सेम रहेंगे। शोज एंटी एरिथमिक इफेक्ट, ये कहीं ना कहीं एंटी एरिथमिक इफेक्ट भी दिखाते हैं। Dihydropyridines DHP have smooth muscle relaxants, ये कैसे होते हैं, स्मूथ मसल्स को रिलैक्स कर देते हैं, डाईहाइड्रोपायरिडीन्स, ठीक है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स के अंदर जो कैटेगरी लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखी थी डाईहाइड्रोपायरिडीन्स, तो ये क्या करते हैं, स्मूथ मसल्स को रिलैक्स कर देते हैं। पोटेशियम चैनल ओपनर यानी कि निकोर्डिल क्या करेगा, cause vasodilation of arterioles, vasodilation of arterioles and large coronary artery, और जो लार्ज कोरोनरी आर्टरी होती है अपनी हार्ट की, उसको क्या करेंगे ये डायलेट कर देते हैं, ठीक है। Beta blocker sympathetic activity increase, जो सिंपैथेटिक एक्टिविटी होती है यहाँ पर एक लाइन में लिख दिया, ठीक है। तो बीटा ब्लॉकर सिंपैथेटिक जो लास्ट लेक्चर हम लोगों ने पढ़े थे, ये सब हम लोग पहले जो लेक्चर शुरुआत में पढ़े थे हम लोगों ने वहां कवर कर रखे हैं। तो उम्मीद करता हूं जैसे बीटा ब्लॉकर आता है या कोई टर्म ऐसा लगता है कि अरे यार पीछे पढ़ चुके हैं लेकिन दिमाग से उतर गई है, तो तुरंत जा करके उसको रिवाइज करना है, ठीक है। तो अदरवाइज ये क्या हो जाएगा, रटने जैसा हो जाएगा। फिर बता रहा हूं, pharmacology में स्टार्टिंग के तीन चार चैप्टर जो न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन है उन पर अच्छे से कमांड अगर बना ली स्टार्टिंग के दो चैप्टर जो हैं, तो बाद में उस काफी सारी चीजें और वर्ड रिपीट होंगे, बहुत आसान लगेगा उसके बाद। dose हमेशा की तरह है ना, नाइट्रोग्लिसरीन याद कर लोगे, then nifedipine, amlodipine, निकोरेंडिल, ये कुछ ड्रग्स हैं, इनको याद कर लोगे। क्वेश्चन आएगा जब dose को लेकर के तो उनको लिख दोगे, ठीक है, कितना कितना M G O D B D देना है। इंडिकेशंस, तो indication हार्ट की जितनी प्रॉब्लम है एंजाइना से जुड़ी हुई, angina, acute coronary syndrome, myocardial infarction, biliary colic, oesophageal spasm, जो हमारे ईसोफेजियस होता है उसमें ऐठन सी दर्द से होते हैं उसमें भी काम आ जाता है, angina pectoris, hypertension, cardiac arrhythmia. तो कहीं ना कहीं हार्ट से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम्स है हमारे पास। नाम याद कर लोगे चार पांच छह, ठीक है ना। और जो कार्डियोवास्कुलर पढ़ रहे हैं तो उसको कहीं पे भी लिख सकते हो, अगर भूल जाते हो तो पांच छह हार्ट की ऐसी बीमारियां, ऐसे एरिथमिया, एंजाइना, ठीक है, उसका angina pectoris, hypertension, myocardial infection, तो हार्ट की बीमारियों को जैसे नाम याद कर लोगे, अगर in case by the way भूल जाते हो तो उसको लिख के चले आओगे, ठीक है। तो बहुत टफ नहीं है, चीजों को थोड़ा सा दिमाग से पढ़ लोगे तो चीजें बड़ी आसान लगेंगी। Then contraindication, अब यहां पर क्या है, सारे ड्रग्स थोड़े से अलग अलग हैं, तो यहां पर थोड़ा सा मैंने अलग अलग बोल दिया है, दिखा दिया है। Administration of nitrates is contraindicated with phosphodiesterase inhibitors used for treatment of erectile dysfunction, ठीक है ना। जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है उसके केस में फॉस्फोडाइस्ट्रेस का इस्तेमाल किया जाता है, उस केस में हमें नाइट्रेट का इस्तेमाल नहीं करना है। बीटा ब्लॉकर, अब मान लो ये याद ना रहे, asthma, diabetes mellitus, severe bradycardia, है ना, ब्रेडिकार्डिया, टैकीकार्डिया याद है ना, ब्रेडिकार्डिया, टैकीकार्डिया, हार्ट का हार्ट बीट बढ़ना, हार्ट बीट स्लो होना, ठीक है। Chronic obstructive pulmonary disease, COPD पढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, ये अनस्टेबल एंजाइना में इसका इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे और इसके contraindication हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में भी पढ़े हुए हैं। अदरवाइज उसके अलावा यहां पे क्या लिख सकते हो, hyper sensitivity to drugs, hyper sensitivity होगी, प्रेगनेंसी हो गई, ठीक है ना, लैक्टेशन या प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन एक साथ कर सकते हो, ठीक है ना। बात बाकी अस्थमा एक बड़ा कॉमन सा है, अस्थमा डायबिटीज बड़े कॉमन से होते हैं, यहाँ पे ड्रग्स का थोड़ा सा इस्तेमाल बड़े ध्यान से करना चाहिए। तो ये एक दो चीजें हैं जो मैं हमेशा बताता हूँ, लिखते चले जाओ, याद होते चले जाएंगे, ठीक है ना। तो ये लेक्चर बहुत छोटा सा है ना, मैंने कहा था जब फर्स्ट लेक्चर जो मैंने पढ़ाया था, मैंने कहा था वो लेक्चर थोड़ा सा लेंदी था। अब सारे लेक्चर्स क्या होंगे, छोटे छोटे से होंगे, फटाफट मेन मेन चीजें पढ़ेंगे केवल हम लोग। और तुमको लगता है कि यार बहुत सारी चीजें पिछली आ रही हैं जो हमको रिवाइज करनी है, तो मैं फिर कहूंगा इन वीडियो को यहां रोक दें, पिछले चैप्टर्स को अच्छे से रिवाइज करें, जहां जहां वो पॉइंट तुमने मार्क कर रखे हैं वो सारे पॉइंट्स को देखें और फिर इन चैप्टर्स पे आए तो जल्दी से आसानी से याद हो जाएंगे। ओके, तो करना क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है। माय नंबर नोट्स डिस्क्रिप्शन में है, ऐप उसके फीचर्स क्या क्या मिलने वाला है आपको ऐप में, और ये अपने ऐप का प्राइस है इधर पे, ठीक है, मात्र ग्यारह सौ रुपए है। और पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल द बेस्ट।